नमस्कार दोस्तों, मैं नीतीश स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप जानेंगे कि आप कैसे अपने ज़मीन का, आपकी जो प्रॉपर्टी है, जो लैंड है, उसका रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं और उसका दाखिल खारिज ऑनलाइन देख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप बिहार के निवासी हैं तो आप बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि मैंने इसके बारे में एक कंप्लीट डिटेल अपने ब्लॉग पे भी डाली हुई है, तो आप जाके यहाँ भी चेक कर सकते हैं। सबसे पहले इसके लिए आपको जो बिहार गवर्नमेंट की दो साइट है, Bihar Bhumi dot Bihar dot gov dot in और I R C dot B I H dot N I C dot in, इसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो बेसिकली आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो आ, आपके ज़मीन की कॉपी है, जो ROR कॉपी जिसको आप कहते हैं, तो उसको आप जो जमाबंदी कॉपी है उसको आप कैसे निकाल सकते हैं। और इसके साथ ही मैं आपको जो दाखिल खारिज है उसको भी आप ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं, तो वो सारा मैं आज आपको इस वीडियो में लाइव करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आपको ये दोनों साइट ओपन कर लेनी है। आप देख सकते हैं कि मैंने बिहार भूमि की और I R C dot B I H dot N I C dot in की साइट ओपन कर ली है। अब चलिए सबसे पहले हम लैंड रिकॉर्ड को चेक करते हैं, जो ROR है, जो रिकॉर्ड्स ऑफ राइट्स है, उसको चेक करते हैं। तो वो हम कैसे देखेंगे, तो इसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अपना खाता देखें, सर्च योर लैंड। तो सिंपली सबसे पहले हमको यहाँ पे क्लिक कर देना है। ये आप देख सकते हैं कि एक बहुत सुंदर सा बिहार का नक्शा आपके स्क्रीन पे आ गया होगा। तो जो जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं उस डिस्ट्रिक्ट को यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हो। जैसे मैं अगर दरभंगा में रहता हूँ तो मैं यहाँ से दरभंगा सेलेक्ट कर लूँगा। अब आपके दरभंगा में या आपके डिस्ट्रिक्ट में कई सारे एरिया होंगे, तो आप उस आपको उस एरिया को चूज करके सेलेक्ट करना है। तो मैं दरभंगा का ही हूँ, या आप कोई भी जिस एरिया में आपकी लैंड है, जो जिस एरिया में प्रॉपर्टी है, तो आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं इसको यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ज़िला दरभंगा, अनुमंडल दरभंगा सदर, और यहाँ से मैं इसको चेंज करके दरभंगा कर देता हूँ। अब यहाँ तक तो आप पहुँच गए हैं। अब आपको जो आप अपना रिकॉर्ड चेक करेंगे, इसके लिए आपको अगर आपके पास कोई डिटेल नहीं है तो आपको जो भी मौजे का नाम है आपको कम्प्लीटली उसको चेक करना होगा। तो लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। तो अगर आपके पास खाता संख्या या खेसरा संख्या या खाताधारी का नाम है तो आप उससे बहुत ईज़िली चेक कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए ये ज़रूरी है कि आपके पास मौजे का नाम होना चाहिए। तो चलिए अब मैं यहाँ से अपने मौजे का नाम चूज कर लेता हूँ। मैं आपको दिखा रहा हूँ।
ये देखिए, ये बेला, ये यहाँ से मैं अपने मौजे का नाम चूज कर लेता हूँ और ये एक मेरे रिलेटिव का है तो वो मैं आपको चेक करके दिखा रहा हूँ। तो उनका खाता संख्या मुझे पता है, तो यहाँ मैं खाता संख्या पे क्लिक करूँगा और यहाँ मैं खाता संख्या इंटर करता हूँ वन टू नाइन। ठीक है, अब आप खाता खोजें, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद साइट लोड होगी और ये देखिए यहाँ पे इनकी डिटेल आ गई है। डिटेल में जिनके नाम से प्रॉपर्टी है उनका नाम, उनके पिता का नाम, अगर फीमेल के नेम पे है तो उनके पति का नाम आएगा, खाता संख्या और खेसरा संख्या। अब हम यहाँ से इनके रिकॉर्ड को चेक करते हैं। तो आप देखें पे क्लिक कर दीजिए और ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इनकी कंप्लीट डिटेल आ गई। तो दोस्तों इस तरीके से आप अगर बिहार के निवासी हैं तो किसी भी तरह का लैंड रिकॉर्ड आप इस, इस प्रोसेस से चेक कर सकते हैं। आपको सिंपली जो I R C dot B I H dot N I C dot in जो बिहार गवर्नमेंट की ऑफिशियल साइट है, बस आपको वहाँ से अपना खाता देखें टैब पे क्लिक करके आपको चेक करना होगा। अब दोस्तों अगर आपको ऑनलाइन दाखिल खारिज की स्थिति चेक करनी है, जैसा कि मैंने यहाँ अपनी साइट पे भी बताया है कि अगर आपको दाखिल खारिज की स्थिति चेक करनी है तो ये भी बहुत आसान सा तरीका है इसका भी। सिंपली आपको Bihar Bhumi dot Bihar dot G O V dot in जो गवर्नमेंट की साइट है, बिहार गवर्नमेंट की साइट है, वो साइट ओपन कर लेनी है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ई mutation status, तो मैं यहाँ थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। ये यहाँ आप देख सकते हैं ई mutation status, तो सिंपली आप यहाँ से भी क्लिक करके जा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, सॉरी थोड़ा बड़ा मैं कर लेता हूँ इसको, आ, दाखिल खारिज आवेदन की स्थिति, तो सिंपली आप यहाँ से भी जा सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और आप ई mutation status के डैशबोर्ड पे देख सकते हैं कि अभी कितने केसेज, टोटल कितने केसेज चल रहे हैं, कितने केसेज डिस्पोज्ड हुए हैं, कितने पेंडिंग हैं और कितने रिजेक्टेड हुए हैं। तो आप यहाँ पे क्लिक करके सभी जानकारी भी ले सकते हैं। या अगर आप सर्च करना चाहते हैं तो सर्च करने के लिए आपको दाखिल खारिज आवेदन की स्थिति पे आना होगा। आपको इस टैब पे क्लिक करना है। यहाँ से अपनी सिटी का नाम चूज कीजिए, जैसे मैं दरभंगा चूज कर रहा हूँ। फिर हमने दरभंगा चूज किया। और अगर आपके पास केस नंबर, आप चाहें तो केस नंबर से सर्च कर सकते हैं, एप्लीकेंट के नाम से सर्च कर सकते हैं या मौजा वाइज सर्च कर सकते हैं। अगर आपके पास इन तीनों में से कुछ भी नहीं है तो सिंपली यहाँ से मैंने ज़िला सेलेक्ट किया है, अंचल सेलेक्ट किया है और मैं वर्ष सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो जैसे मैं 2017 से 2018 का वर्ष सेलेक्ट करता हूँ, हमने यहाँ सेलेक्ट कर दिया है। और चूँकि हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, अगर आपके पास है तो आपके लिए टाइम बचत होगा, आप केस नंबर या एप्लीकेंट नेम या मौजा वाइज सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ मैं ऑल पे क्लिक कर दूँगा। ऑल पे क्लिक करने के बाद सिंपली आपको सर्च पे क्लिक करना है और सर्च पे क्लिक कर देने के बाद ये देखिए जितनी भी आ, केसेज हैं और केस का स्टेटस भी आपको आ, इसके साइड में शो हो रहा होगा स्टेटस में। जैसे कि आप देख सकते हैं कि स्टेटस रिजेक्टेड, स्लिप जनरेटेड, तो स्टेटस करेक्शन, स्लिप जनरेटेड, तो आप यहाँ से व्यू करके इसको चेक कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आ, मैंने क्लिक किया है और पेज ओपन हो रहा है और इस तरीके से आप देख सकते हैं कि आप दाखिल खारिज की जो ई म्यूटेशन की स्टेटस है इसको भी आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं। आप चाहें तो इस कॉपी को, इसको कॉपी ऑफ रिसिपेंट और कॉपी ऑफ सी ऑर्डर और ये भी यहाँ से देख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, सॉरी ये पॉपअप ब्लॉक है तो इसको आप इनेबल कर लीजिए। आप देखिए कॉपी ऑफ सीओ ऑर्डर, तो यहाँ पे जो सीओ का ऑर्डर है उसकी कॉपी भी आ गई, ये देख लीजिए। और फिर जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ कॉपी ऑफ रिसिप्ट, तो कॉपी ऑफ रिसिप्ट ये देखिए, कॉपी ऑफ रिसिप्ट भी आप चाहें तो इसको यहाँ से सिंपली प्रिंट भी कर सकते हैं, बहुत इजी है। तो इस तरीके से आप दोस्तों घर बैठे ऑनलाइन दाखिल खारिज की स्थिति और अपने लैंड का रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं। कंप्लीट प्रोसेस मैंने अपने ब्लॉग पे दी हुई है, तो आप काइंडली, और जो ब्लॉग की लिंक है, जो इस पोस्ट का लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इस वीडियो के, तो आप वहाँ पे जाके इत्मीनान से सारा कुछ पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। और तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि अगर आप बिहार के नागरिक हैं तो आप अब घर बैठे ही अपने लैंड का रिकॉर्ड या दाखिल खारिज की स्थिति ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अगर हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, या हमारे इस वीडियो को आप किसी other platform like Facebook, Instagram या लिंक्डइन पे देख रहे हैं तो वहाँ भी हमसे कनेक्ट रहिएगा, क्योंकि वहाँ भी मैं रेगुलर अपडेट करता रहता हूँ। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।